तो आज हम क्या पढ़ेंगे? आज हम पढ़ेंगे Biology Revision सीरीज में How do Organism Reproduce. चलिए वो तो बाद की बात है, सबसे पहले मैं आपको अपना इंट्रोडक्शन दूं। Myself Ranjana, yes I am your science faculty. अब हम बच्चों आगे बढ़ते हैं। जैसा कि आपको पता है कि हमने एक Revision सीरीज लॉन्च करा है आपके लिए, तो उसमें आज का हमारा टॉपिक है How do Organism Reproduce. तो उसमें हम आगे बढ़ते हैं। आपके लिए टॉपिक तो रहा आज का ये, और उसके साथ ही हमने माइंड मैप भी इसमें अटैच करा है, जिसमें जिसके डिस्क्रिप्शन लिंक जो, जिसके जो लिंक है वो आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं। ये आपके Revision स्ट्रेटेजी को आसान बनाते हैं। तो बच्चों चैप्टर शुरू करने से पहले आज मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आज का जो चैप्टर है How do Organism Reproduce, इसे हम काफी क्विक करेंगे, बहुत जल्दी करेंगे, ठीक है। कोशिश करेंगे कि इसे हम मतलब बेसिकली हम उन पर फोकस करें जिससे हमें एग्जाम में आसानी हो, ठीक है। Then start करते हैं। ओ, बहुत सारे बच्चे आ चुके हैं। Hello Siddhi, hello Riddhi, hello hello Nirmal Jangir, hello Vaibhav Gupta, hello. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा टॉपिक क्या है? How do Organism Reproduce, ठीक है। सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे रिप्रोडक्शन की डेफिनेशन। देखिए इसे हम कैसे डिफाइन करते हैं। सबसे पहले देखिए student, it is defined as a biological process in which an organism give rise to young ones similar to itself. इसे डिफाइन किया गया है कि ये एक बायोलॉजिकल प्रोसेस है। Why we called it biological process? क्योंकि ये लिविंग ऑर्गेनिजम्स के अंदर चलता है, चाहे हम बैक्टीरिया की बात करें, चाहे सिंपलेस्ट ऑर्गेनिज्म की बात करें या फिर मल्टी सेलुलर की, ये उनमें चलता है, ये उनमें ही हो सकता है, ये किसी नॉन लिविंग थिंग्स में नहीं हो सकता है। तो ये एक बायोलॉजिकल प्रोसेस है जिसमें एक ऑर्गेनिजम्स जो है वो अपने जैसे ऑफ स्प्रिंग को ही क्या करते हैं, प्रोड्यूस करते हैं, अपने जैसे ऑफ स्प्रिंग को जन्म देते हैं जो कि उनकी तरह ही होते हैं। जैसा कि हमने पढ़ा था ना, आपको थोड़ा सा आप पुराने चैप्टर से लिंक करो। मैंने आपको बताया था कि हेरिडिटी चैप्टर में कि हम अपने माता-पिता की तरह ही दिखते हैं, दिखते हैं। तो देखिए, तो रिप्रोडक्शन के थ्रू ही क्या होता है, आ, कोई भी इंडिविजुअल अपने जैसा ऑफ स्प्रिंग ही प्रोड्यूस करता है जो कि उसी की तरह होता है। तो आगे हम बढ़ते हैं।
देखिए, reproduction is not necessary to maintain the life of an individual organism unlike the essential life processes such as nutrition, respiration and excretion. इसका क्या मतलब हुआ स्टूडेंट, देखते हैं। ये कहता है कि रिप्रोडक्शन जो है वो किसी भी इंडिविजुअल की लाइफ को मेंटेन करने के लिए जरूरी नहीं है। जैसे कि जो एसेंशियल हमारे लाइफ प्रोसेस थे, जो हमने लाइफ प्रोसेस में पढ़ा था, न्यूट्रिशन, रेस्पिरेशन, एक्सक्रीशन, ट्रांसपोर्टेशन, वो हमारे लाइफ को मतलब मेंटेन करने के लिए, किसी भी ऑर्गेनिजम्स को जीवित रहने के लिए ये चार प्रोसेसेस जो हैं वो बहुत ही ज़्यादा क्या होते हैं, आवश्यक होते हैं। बट रिप्रोडक्शन नहीं। कोई कोई बच्चों ऐसा भी कपल आप देखते हैं जिन्हें आ, मतलब कोई भी उनमें एबनॉर्मलिटी की वजह से अगर उनके बच्चे नहीं हो सकते तो क्या वो लाइफ अपनी स्पेंड नहीं करते? वो करते हैं। तो कहने का यही मतलब है कि रिप्रोडक्शन जो है वो इंडिविजुअल के लाइफ को मेंटेन करने के लिए नेसेसरी नहीं है, लेकिन ये एक स्पीशीज को, स्पीशीज की कंटिन्यूटी को मेंटेन करने में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अब स्पीशीज की कंटिन्यूटी का क्या मतलब है, देखिए। हेलो शिखा पारिख, हेलो। तो बच्चों मैंने अभी आपको क्या बताया, स्पीशीज की कंटिन्यूटी को ये मेंटेन करता है। सपोज मान लीजिए आपकी फैमिली में आपके दादा दादी, ठीक है, ग्रैंड पेरेंट्स आपके हुए, ग्रैंड पेरेंट्स, then आपके पेरेंट्स, then then उनके चिल्ड्रन, then उनके आने वाली जनरेशन, उनके बच्चे। अब मुझे ये बताइए कि अगर ग्रैंड पेरेंट्स के, अगर ग्रैंड पेरेंट्स में रिप्रोडक्शन नहीं होता, अगर ये प्रोसेस मान लीजिए अगर फैमिली में रुक जाए तो हमारे पेरेंट्स नहीं आएंगे, हमारे पेरेंट्स नहीं आ पाते तो हम भी नहीं आ पाते, हम अगर हम ही नहीं आ पाएंगे तो आने वाली जनरेशन भी नहीं आ पाएगी। तो कहने का यही मतलब है कि ये जो रिप्रोडक्शन है ये एक स्पीशीज को कंटिन्यू करते रह, एक स्पीशीज को कंटिन्यू करने में सहायक होता है। अब आप खुद ही सोचिए, आप इसे इमेजिन कर सकते हो कि अगर हमारे फैमिली में अगर ये प्रोसेस बंद हो जाए तो दो जनरेशन के बाद जो फैमिली में लोग होंगे वो तो क्या है, उनकी डेथ तो होनी ही होनी है। अगर न्यू मेंबर्स ऐड नहीं हुए, पुराने मेंबर्स ही रह गए, तो एक प्रॉपर एज के बाद तो सबकी डेथ होनी ही होनी है। तो इस तरह से फैमिली का तो नाम ही मिट जाएगा। और ठीक वैसे ही अगर पूरे ह्यूमन पॉपुलेशन में सपोज पूरे अगर मनुष्य जाति में रिप्रोडक्शन प्रोसेस बंद हो जाए बच्चों, तो क्या होगा, हम, हम एक्सटिंक्ट हो जाएंगे। समझ में आई बात आपको? ये स्पीशीज के कंटिन्यूटी को मेंटेन करता है। चलिए अब हम बात करते हैं रिप्रोडक्शन में। और देखिए सबसे पहले छोटे होते हैं, धीरे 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 हम, आ, पुबर्टी को, आ, गेन करते हैं, एडल्ट एज में आते हैं, ओल्ड एज में आते हैं और उसके बाद ह्यूमन की डेथ हो जाती है। अब हम बात करते हैं, अगर हम प्लांट्स की भी बात करें, ये तो हमने एनिमल्स की बात की थी, अगर हम प्लांट्स की बात करते हैं तो प्लांट्स में भी तो सेम ऐसा ही होता है, वो सीड फॉर्म में रहेगा, धीरे धीरे वो ग्रो करेगा, आ, थ-, आ, प्लांट में बना होगा, उसके बाद एक प्योर मैच्योर फॉर्म में आएगा। तो बच्चों ये तो रही रिप्रोडक्शन। अब बात करेंगे हम कि रिप्रोडक्शन के क्या सिग्निफिकेंस होते हैं। देखिए ये स्पीशीज की कंटिन्यूटी को मेंटेन करता है। समझ में आई बात आपको, जो हमने वहां पढ़ा था। ये क्या करते हैं, ये स्पीशीज की कंटिन्यूटी को मेंटेन किए रहते हैं, ठीक है। ये स्पीशीज के पॉपुलेशन को इंक्रीज करते हैं। मैंने आपको वहां एग्जाम्पल दिया कि अगर ह्यूमन में रिप्रोडक्शन बंद हो जाएगा तो पॉपुलेशन कैसे बढ़ेगी, पॉपुलेशन नहीं बढ़ेगी तो एक टाइम के बाद ह्यूमन तो एक्सटिंक्ट हो जाएगा, ठीक है। It plays an important role in evolution by transmitting favorable variation from one generation to next generation. ये एक इंपॉर्टेंट रोल भी स्टूडेंट प्ले करता है। ये क्या है, वेरिएशन को क्या करते हैं, ट्रांसमिट करते हैं, ठीक है, जनरेशन टू नेक्स्ट जनरेशन। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। आज बच्चों को लगता है कि मजा नहीं आ रहा है क्या, आज, आज आप लोगों का ध्यान कहाँ है बेटा? एनर्जी लाओ, पढ़ने के लिए थोड़ी एनर्जी की नीड होती है। तो बायो तो मतलब अगर आप ध्यान से सुनोगे और ना मतलब जैसे कि आज के वीडियो में जो हम बात करेंगे, हम ना मतलब ऐसे पढ़ेंगे ताकि आपका जो बोर्ड एग्जाम होने वाला है उसमें आसानी से आपको ये चैप्टर जो है आप उसको बहुत इजीली कर सकते हो। सो प्लीज फोकस कीजिए। चलिए अब हम बात करते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ रिप्रोडक्शन। देखो रिप्रोडक्शन को क्लासिफाई कितने, अ, टाइप्स में किया गया है, असेक्सुअल एंड सेक्सुअल, ठीक है। असेक्सुअल एंड सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। आ का मतलब होता है नॉट, मतलब रिप्रोडक्शन का वो टाइप जिसमें सेक्सेस इन्वॉल्व नहीं होते हैं, नो सेक्सेस इन्वॉल्व, तो उसे हमने कहा एसेक्सुअल। सेक्सुअल में सेक्सेस जो है वो इन्वॉल्व होते हैं। अब हम आते हैं एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन पर। It is the process of producing new individual with one single parent.
Without formation of gametes और सेक्स सेल्स। अब ये क्या कहता है, ध्यान से सुनिए। देखो इसमें न्यू इंडिविजुअल को प्रोड्यूस करते हैं, लेकिन पेरेंट कितने होते हैं? सिंगल, सिंगल पेरेंट होते हैं, इधर मेल और फीमेल, या तो वो मेल होगा या फीमेल होगा, फीमेल होगी, सॉरी फीमेल तो होगी ही ना, या तो मेल होगा या फीमेल, लेकिन इसमें दो पेरेंट कभी नहीं होते, सिंगल पेरेंट होते हैं, ओके। और ना ही इसमें गैमीट्स बनते हैं, मतलब मेल और फीमेल गैमीट्स जो हैं वो नहीं बनते। That is the asexual reproduction. Hello Shikha Parekh. चलिए तो बच्चों हम अब आगे बढ़ते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। देखो, the types of reproduction in which the fusion of male and female gamete occurs is called sexual reproduction. इसमें क्या कहता है, ये रिप्रोडक्शन का वो टाइप है जिसमें फ्यूजन होता है मेल और फीमेल गैमीट का, तो इसे हमने कहा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। इधर देखिए, दिस वन इज एग, मतलब फीमेल गैमीट, ये है क्या, मेल गैमीट, ये क्या है, मेल गैमीट, ये थे फीमेल गैमीट। जब दोनों का फ्यूजन होता है बच्चों तो क्या बनता है, जाइगोट। क्या बनता है, जाइगोट। अब देखिए यहाँ इनका क्रोमोसोम नंबर होता है एन, यहाँ होता है एन, और ये बन के क्या हो जाते हैं, टू एन। पढ़ा होगा ना, 23 chromosome, 23 chromosome and this one is 46 chromosome. Then ये किसमें होता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, ये हायर ऑर्गेनिजम्स में होता है। देखिए humans are sexually reproducing organism and viviparous. जब हमने सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का नाम लिया तो ह्यूमन जो होते हैं वो सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिज्म होते हैं और वीवीपेरस होते हैं। अच्छा बच्चों, वीवीपेरस का क्या मतलब है, ये मुझे जरा कमेंट सेक्शन में, सॉरी चैट बॉक्स में बताइए कि वीवीपेरस का मतलब क्या है। कम ऑन फास्ट, जल्दी। चलिए अब हम आ जाते हैं types of asexual reproduction. First one is fission, budding, fragmentation, regeneration and vegetative reproduction या प्रोपेगेशन। स्टूडेंट ये जो होते हैं, ठीक है, आ, ये जो आपके, ये जो बच्चों आपके ना टाइप्स हैं एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के, वो देखिए, ये तो हमने एक किसमें हम इनकी बातें करते हैं? Fission, budding, fragmentation, regeneration, lower organisms में, लोअर ऑर्गेनिजम्स में करते हैं। एंड वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन और प्रोपेगेशन जो है वो इस, ये टर्म हमने किसके लिए यूज करा है बच्चों? ये टर्म हमने यूज करा है प्लांट्स के लिए। <coughs> सॉरी। चलिए अब हम सबसे पहले आपको इसमें देखो, देखो स्टूडेंट, बोर्ड एग्जाम पे अगर हमें फोकस करना है तो हमें क्या करना चाहिए, उसी के आज मैं कुछ आपको टिप्स बताती हूँ, उसके कुछ ट्रिक्स होते हैं, सुनिए। जैसे कि मान लीजिए मैंने फीजन पढ़ाया है ना, इसके बस आपको ना क्या होने चाहिए, एक प्रोसेस का नाम याद होना चाहिए और एग्जाम्पल्स याद होने चाहिए, फिर तो आप बहुत स्मार्ट हो, आप तो आसानी से कर लोगे। चलिए आगे बढ़ते हैं फिजन। देखिए fission, fission is of two type, binary fission and multiple fission. लेकिन फिजन का मतलब क्या होता है? In binary fission the organisms split into two equal halves. जो ऑर्गेनिज्म होते हैं वो दो इक्वल हाफ्स में बट जाते हैं और ये स्प्लिटिंग जो है उनके बॉडी के किसी भी प्लेन से हो सकती है। अब इसमें बाइनरी फिजन में क्या होता है, बाइनरी फिजन में देखिए ये पेरेंट सेल है, ठीक है। अगर हम अमीबा की बात करते हैं, इनमें क्या हुआ, ये रहा न्यूक्लियस। तो सबसे पहले इनमें दो प्रोसेसिंग होती है। फर्स्ट वन is karyokinesis. अच्छा ये तो आपको दिखेगा ही नहीं, मैं तो भूल गई थी, बच्चे तो बहुत ही मेरे शैतान हैं। कैरियोकाइनेसिस एंड साइटोकाइनेसिस, मतलब पहले इनमें न्यूक्लियस का डिवीजन होता है एंड then cytoplasm का। ये किसका एग्जाम्पल है? बाइनरी फिजन अमीबा का। बाइनरी, बाई मतलब टू। जब पेरेंट सेल दो डॉट, दो सेल में इक्वली डिवाइड होते हैं डॉटर सेल में, तो उसे हम क्या कहते हैं? बाइनरी फिजन। और स्टूडेंट इनमें कौन-कौन से आ, मतलब प्रोसेसिंग चल रही होती है, तो सबसे पहले होता है कैरियोकाइनेसिस। कैरियो का मतलब होता है क्या? न्यूक्लियस। और साइटोकाइनेसिस साइटोप्लाज्म। सबसे पहले इसमें न्यूक्लियस देखिए डिवाइड हुआ और उसके बाद साइटोप्लाज्म में जब डिवीजन हो जाता है तो ये क्या होते हैं, दोनों जो एक पेरेंट बॉडी थी वो दो डॉटर सेल में डिवाइड हो गई। अब देखिए यहाँ पर आपके लिए कुछ है, ध्यान से देखिए। ये आपने देखा, ये रहा अमीबा स्टूडेंट, न्यूक्लियस में पहले डिवीजन हो गया था, देख रहे हैं आप लोग, आपको दिख रहा है। अब ये क्या हो गया, साइटोप्लाज्म में डिवीजन हो गए, ये दो पेरेंट सेल पे जो पेरेंट सेल थे वो दो डॉटर सेल में डिवाइड हो गए। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम बच्चों आ जाते हैं मल्टीपल फिजन में। जैसा कि फिजन जो होते हैं it is of two type, binary and multiple. नाम से याद कर लो, बाइनरी फिजन अभी मैंने आपको बताया, तो मैंने आपको अमीबा का एग्जाम्पल दिया। अब हम आ जाते हैं मल्टीपल फिजन में। In malarial parasite that is the Plasmodium, One cell divides into many daughter cells simultaneously by multiple fission. देखिए ध्यान से, सबसे पहले ये एक न्यूक्लियस था और उसके चारों तरफ साइटोप्लाज्म है। होता क्या है बच्चों, इसमें आप देख सकते हैं, अब क्या हुआ इसमें कैरियोकाइनेसिस, साइटोकाइनेसिस सब कुछ जो है अंदर ही अंदर चल के क्या हुआ, बहुत सारे सेल बन गए, बहुत सारे, सॉरी सेल नहीं मतलब बहुत सारे इसमें क्या बन गए, हाँ सेल ही बन चुके हैं बहुत सारे इसके अंदर। न्यूक्लियस में रिपीटेड डिवीजन हुआ, उसके बाद न्यूक्लियस में डिवीजन के बाद साइटोप्लाज्म में डिवीजन हुआ, उसके बाद ये जो सिस्ट होता है जब इसको फेवरेबल कंडीशन जब मिलता है तो ये रप्चर्ड हो जाता है, फट जाता है और ये सारे बाहर आ जाते हैं और एक-एक अपने इंडिविजुअली ये क्या होते हैं, ग्रो करते हैं। तो ये किसका एग्जाम्पल है, मल्टीपल फिजन, आपका ये एग्जाम्पल है प्लाज्मोडियम का। आगे बढ़े, चलिए बडिंग। बडिंग में क्या होता है, small part of the body of the parent grows out as a bud which then separate and becoming a new organism. इसके एग्जाम्पल है हाइड्रा। देखिए सबसे पहले इसमें क्या होगा, इसके लिए मैं आपके लिए एक एनिमेशन लेकर आई हूं। ये पेरेंट बॉडी है, पेरेंट बॉडी था। अब इसमें क्या हुआ, ये देखिए, अब इसमें ये एक बर्ड था, ये एक बर्ड आया। अब ये बर्ड क्या होगा, सबसे पहले ये एक पेरेंट बॉडी था, पेरेंट बॉडी में एक छोटा सा आउटग्रोथ हुआ, छोटा सा जब आउटग्रोथ निकला तो ये जो आउटग्रोथ होगा जब एक सर्टेन एज तक पहुंचेगा, सर्टेन स्टेज तक पहुंचेगा, तो ये क्या हो जाएगा, अपने पेरेंट बॉडी से डिटैच हो जाएगा और ये ग्रो कर जाएगा एक नए इंडिविजुअल में। इंटरनल फर्टिलाइजेशन, बेटा इंटरनल फर्टिलाइजेशन का मतलब होता है जब फर्टिलाइजेशन आपके बॉडी के अंदर हो, मतलब विद इन ए बॉडी जब फ्यूजन होता है मेल और फीमेल गैमीट का, तो उसे हम कहते हैं इंटरनल फर्टिलाइजेशन। हमारे नेचर में कितने ऐसे एग्जाम्पल्स होते हैं जिनमें फर्टिलाइजेशन जो होता है वो बॉडी के बाहर होता है, that is called the, uh, external fertilization. Yes Shikha Parekh, satisfied है आप इंटरनल फर्टिलाइजेशन? चलिए आगे बढ़ते हैं। ये समझ में आया बच्चों आप लोगों को? देखो आज मैम कितने सारे एनिमेशन लेकर आई है ताकि बच्चे जो है वो इमेजिन करके पढ़ाई करें, क्योंकि ताकि जब आप पेपर में कुछ लिखने जाओ तो आपको याद आ जाए मैम ने तो ऐसा पढ़ाया था, मैम ने हमें ऐसा दिखाया था। और बच्चों होता क्या है, देखी हुई चीज हमें ज्यादा याद होती है। चलिए अब हम आते हैं fragmentation. In some organisms, if body break into distinct pieces, small pieces, this is called fragments and this process is called fragmentation. देखिए ये किसमें चलता है, ये स्पाइरोगाइरा में चलता है।
बच्चों स्पाइरोगाइरा क्या है? एक एल्गी है। इसमें क्या होता है, ये पेरेंट बॉडी है। एक सर्टेन स्टेज पे आने के बाद जब बॉडी में क्या होता है, डिवीजन होता है, मतलब बॉडी डिवीजन नहीं कह सकते, मतलब वो ब्रेक हो रहा है, बॉडी जब वो टूट रहा है, पेरेंट बॉडी जो है छोटे छोटे पीस में टूट जाएगा। इस छोटे छोटे पीस को हम क्या कहते हैं? इस छोटे छोटे पीस को हम फ्रैगमेंट्स कहते हैं और इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? फ्रैगमेंटेशन। हाँ बेटा, ये तो ऑटोमेटिक होता है, ये जो होता है ना ये ऑटोमेटिक होता है। श्री प्रिया बुद्धि राजू ने क्या बोला? Reproduction without egg is viviparous. No बेटा, you are wrong. <laughs> Viviparous का मतलब होता है बच्चों जन्म देने वाले, मतलब एक होते हैं ओवीपेरस अंडे देने वाले, एक होते हैं जो बच्चों को जन्म देने वाले, that is called the viviparous. चलिए कोई बात नहीं, आपके लिए मैम है, हमारे डाउट सेशन आपके लिए ही होते हैं ताकि हम अपने बच्चों का डाउट क्लियर कर सके। आगे बढ़ते हैं, अब हम आ जाए रीजनरेशन पे। देखो रीजनरेशन, रीजनरेशन का क्या मतलब होता है? वापस से जनरेट करना। सबसे पहले आपको मैं एक एनिमेशन दिखाऊंगी, उसके बाद, ताकि आज हम थोड़ा क्या करें, इमेजिन करके पढ़े। चलिए, काट दिया, हो काट दिया हमने इसे। अब देखिए क्या होता है, बट गए ये। अरे ये मैजिक कैसे हो गया? हमने ऑर्गेनिज्म को काट दिया था, अब ये क्या हो रहा है? कुछ समझ में आ रहा है बच्चों, क्या हो रहा है ये? चलिए पीछे चलते हैं थोड़ा, फिर आपको समझ में आएगा क्या हो रहा है। आइए, the process of getting back a full organism from the body part of the parent individual. देखो इसको तो मैं ऐसे आपको ड्रॉ करके ही समझाऊंगी। वेल, बेटा मैम की ड्राइंग अच्छी नहीं है। अगर मान लो हमने इसको काट दिया, हमने इसको क्या किया, चलो काट दिया, चलो एक ही भाग में काटते हैं, है ना। चलो इसको दो दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, ये रहा और ये, मतलब हमने क्या किया, रीजनरेट। देखो ये कैसे खुद को रीजनरेट कर रहा है। हमने इसको काट दिया तो इसका जो अपर पार्ट है जो अलग अलग हो गया, अपर पार्ट अपने साथ क्या करेगा, अपर पार्ट अपने साथ लोअर पार्ट को भी बना लेगा, और जो ये लोअर पार्ट कटा था ये भी अपने साथ अपर बॉडी को बना लेगा। मतलब बॉडी पार्ट में अगर मान लो हम आ, मतलब किसी भी त, किसी भी प्रोसेस से अगर वो अलग हो रहे हैं, अगर कट रहे हैं, तो उनका जो बॉडी उनकी अगर दो पार्ट में डिवाइड होगी तो अपर पार्ट लोअर पार्ट को बना लेगा, लोअर पार्ट अपर पार्ट को। ये किसमें होता है? प्लेनेरिया। बेटा लिजार्ड में सिर्फ और सिर्फ रीजनरेशन होता है, फ्रैगमेंटेशन नहीं। चलिए आगे बढ़े।
अब हम आ जाते हैं वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन। आपको याद होगा स्टूडेंट कि वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन जो है, वेजिटेटिव वर्ड्स जो है ये हम प्लांट्स के लिए यूज करते हैं। देखिए, this is an asexual mode of reproduction in plants where vegetative part mainly root, stem and leaf give rise to a new plant. मतलब वेजिटेटिव का क्या मतलब है, हम एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात कर रहे हैं। इसमें क्या होता है कि इसमें मतलब उसके जो रिप्रोडक्टिव पार्ट है, फ्लावर होता है रिप्रोडक्टिव पार्ट, उसको छोड़कर बाकी प्लांट के किसी भी पार्ट से अगर रिप्रोडक्शन हो रहा है, है ना, मतलब नंबर इंक्रीज कर रहे हैं, मल्टीप्लिकेशन हो रहा है, तो उसे हम कहते हैं वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन, चाहे वो रूट से हो, स्टेम से हो और लीफ से हो। अच्छा स्टूडेंट, वेजिटेटिव को ना दो तरह से हम पढ़ते हैं। देखिए, पहला है आर्टिफिशियल मेथड, मतलब आर्टिफिशियली भी आप कर सकते हो और आप करते भी हो। आज मैं आपको बताऊंगी, आप करते भी हो लेकिन शायद आपको पता भी नहीं होगा। आर्टिफिशियल मेथड कौन कौन से हैं? Cutting, layer and grafting. Natural method जो होगा रूट, लीफ और स्टेम के साथ। सबसे पहले आर्टिफिशियल मेथड में चलते हैं। हम्म, कटिंग, सी, काट दिया हमने रोज को, लगा दिया, इसकी पत्तियां गिर गई। देख रहे हैं बच्चों, इमेजिन, जस्ट इमेजिन क्या हुआ ये, ओ नया प्लांट ग्रो कर गया, वाओ। देखिए तो बच्चों, कटिंग में क्या होता है, यहां हमने रोज प्लांट का एग्जाम्पल लिया, यहां हमने रोज प्लांट का एग्जाम्पल लिया। इसमें क्या होता है, हमने क्या किया था, उसके एक पार्ट को कट, कट किया, उसे सॉइल में क्या किया, सॉइल में रूटेड किया, उसके बाद क्या हुआ, वो एक न्यू प्लांट में ग्रो कर गया। तो ये आर्टिफिशियली की, आर्टिफिशियल का मतलब है ह्यूमन अपना एफर्ट लगा रहा है, मतलब आप अपना एफर्ट लगा रहे हो तब तो ये जाके हो रहा है, तो इस वजह से ये आर्टिफिशियल मेथड है कटिंग। अब हम आ जाते हैं, देखिए अब हम आते हैं किसमें, कटिंग के बाद हम पढ़ते हैं लेयरिंग। लेयरिंग में क्या होता है, सबसे पहले कोई प्लांट है, पेरेंट प्लांट, इसका ना कोई स्टेम निकला हुआ है, ठीक है, उस क्या किया, सॉइल में रूटेड कर दिया, मतलब इसको पौ-, जमीन में रोप दिया, कहते हैं ना पौधे रोप रहे हैं हम, इसे हमने जमीन में रोप दिया। जब इसे किया तो इसमें क्या हुआ, इसमें आफ्टर सम डेज ग्रोथ होनी इसमें शुरू हुई और ये ग्रो एक प्रॉपर ए, मतलब स्टेज तक ग्रो कर जाता है। तो बाद में हम इसको क्या करते हैं, इसके पेरेंट बॉडी से अलग कर देते हैं। तो बच्चों ये भी किसका एग्जाम्पल हुआ, आर्टिफिशियल मेथड का।
बच्चों थोड़ा एनर्जी लाइए, energy, you are eSaralite, energy, energetic होके पढ़िए। चलिए लेयरिंग का अभी एग्जाम्पल्स, अभी हम लेयरिंग पढ़ रहे थे बच्चों, उसके एग्जाम्पल्स क्या होंगे? जैस्मिन प्लांट एंड स्ट्रॉबेरी। अब हम आगे बढ़ते हैं ग्राफ्टिंग। हाँ, ग्राफ्टिंग बच्चों थोड़ा ये डिफरेंट होता है। देखिए इसमें क्या होता है, ग्राफ्टिंग में जो क्लोजली रिलेटेड वैरायटीज होते हैं, मतलब जो क्लोजली रिलेटेड है उनको क्या किया जाता है, सपोज मान लो हमने उस, उसको काट दिया, ठीक है, तो जो, अ, इसको क्या करेंगे, काटने के बाद मान लो सपोज दो प्लांट हैं, दो प्लांट हैं, हमने एक को काट दिया और इसका एक पार्ट जो है वो दूसरे पर क्या किया, दूसरे पर प्लांट कर दिया, तो जो मिट्टी में रहेगा उसे हम कहेंगे स्टॉक, और जो जिस पार्ट को ऊपर लाया गया है उसे हम कहते हैं सियोन। याद करने का क्या ट्रिक है, स्टॉक मतलब मिट्टी में बहुत सारी चीजों का स्टॉक होता है, होता है ना, मिनरल्स होते हैं, बहुत सारी चीजें पाई जाती हैं। तो याद रखिएगा कि जो नीचे का पार्ट जो सॉइल में रूटेड है वो होता है स्टॉक, और ऊपर वाले पार्ट को हमने कहा सियोन। इसको हम क्या करेंगे, किसी भी, अ, पार्ट से, मतलब, अ, किसी भी पॉली बैग से या कुछ भी से बाँध देंगे और आफ्टर सम टाइम ये एक प्लांट की तरह बिहेव करते हैं। तो ये हमारा खत्म हुआ आर्टिफिशियल मेथड। अब हम एक बार नेचुरल मेथड पर आ जाए। देखो नेचुरल मेथड में leaf, stem and root. Leaf of some plants produce adventitious bud on their margin which get detached and develop new plants. Example bryophyllum. इसमें क्या होता है, सपोज मान लो कोई ये ब्रायोफिलम के लीफ है, है ना, सबसे पहले इसके मार्जिन पर एक लीफ, एक बर्ड निकलता है, ठीक है। आफ्टर सम डेज, मतलब आफ्टर सम टाइम आप ये कहिए कि जब एक ये प्रॉपर ग्रो कर जाते हैं तो ये अपने पेरेंट बॉडी से डिटैच होके नीचे गिरते हैं और ग्रो कर जाते हैं। इसका एग्जाम्पल क्या होगा, ब्रायोफिलम। रूट की बात करेंगे तो रूट में क्या होगा, modified tuberous roots when planted in soil the buds present on the root grow into leafy shoot. मतलब मॉडिफाइड ट्यूबरस रूट को जब हम सॉइल में प्लांट करते हैं तो वो क्या होता है, वो शूट में आ, मतलब ग्रो कर जाते हैं। इसके एग्जाम्पल क्या होंगे स्टूडेंट, स्वीट पोटैटो। स्टेम, देखिए underground modified stem possesses buds that produce aerial shoots when plants in soil, example potato, ginger. इसमें क्या होता है, जो मॉडिफाइड स्टेम है जिसमें बर्ड्स होते हैं, अगर उनमें क्या होता है बच्चों, अगर उनको सॉइल में प्लांटेड किया जाता है तो ये क्या करते हैं, ये एरियल शूट को प्रोड्यूस करते हैं। इसके एग्जाम्पल है पोटैटो एंड जिंजर। अब हम आगे बढ़ते हैं, एडवांटेज क्या होंगे? ये एक चीपर, इजियर और रैपिड प्रोसेस है। किसका? मल्टीप्लिकेशन का प्लांट्स में। जो प्लांट्स अपने सीड को ग्रो करते हैं उनसे देखो, अगर हम वेजिटेटिव की बात करेंगे तो इनका जो टाइम ड्यूरेशन होता है ग्रो करने का, ये थोड़ा क्या होता है, क्विकली होता है कंपैरिजन टू सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। ये थोड़े जल्दी होंगे। ये it is used in those plants where seeds are not produced such as banana, orange, rose and jasmine. ये वैसे प्लांट्स में भी होते हैं जहां सीड्स प्रोड्यूस नहीं होते, जैसे banana, orange. Vegetative growing plants जो होते हैं, um, requi-, it requires less time to grow and form fruit very fast than those produced from seeds. ये क्या करते हैं, ये बहुत कम टाइम लेते हैं ग्रो करने में और फ्रूट्स को बनाने में। अब हम आ जाते हैं किस पे, sexual reproduction in flowering plant. Flower को जल्दी जल्दी देख लें, क्विकली देखिए, sepal, petal, this one is stamen, that is the male reproductive part, this one is carpel, ये है आपका स्टिग्मा, ये है आपका style and this one is ovary. चलिए बच्चों जल्दी करते हैं। देखिए फ्लावर क्या होता है, रिप्रोडक्टिव पार्ट है प्लांट्स का। स्टेमेन और कार्पेल्स जो होते हैं वो मेन रिप्रोडक्टिव पार्ट होते हैं फ्लावर्स के। अब हम आ जाते हैं, ये तो हमने बात कर ली, अब हमने वहां बात किया था किसका, मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट। प्लांट्स में क्या चलता है, प्लांट्स में पॉलिनेशन भी होता है। पॉलिनेशन में क्या होता है स्टूडेंट, जब ट्रांसफर होता है पॉलन ग्रेन का from anther to stigma, anther किसका पार्ट था, मेल का, है ना, स्टिग्मा किसका है, फीमेल का। जब ट्रांसफर होता है क्योंकि उस पॉलन ग्रेन में मेल गैमीट्स होते हैं, तभी तो जाके फर्टिलाइजेशन होगा, है ना। पॉलिनेशन कितने टाइप्स के होते हैं, self pollination and cross pollination. Self pollination का मतलब होता है जब सेम फ्लावर, मतलब एक ही फ्लावर के रिप्रोडक्टिव पार्ट्स जो है मेल, आ, मतलब पॉलन ग्रेन का ट्रांसफर उसके मेल पार्ट से फीमेल पर हो जाए तो उसे सेल्फ कहेंगे। क्रॉस का मतलब क्या होता है, जब मतलब, अ, एक ही स्पीशीज के, एक ही वैरायटी के दो प्लांट्स हो, मतलब दो डिफरेंट डिफरेंट प्लांट्स के बीच में जब पॉलिनेशन हो रहा है बच्चों, तो उसे हम क्रॉस पॉलिनेशन कहते हैं। चलिए सेल्फ पॉलिनेशन बता दिया मैंने आपको, पॉलन ग्रेन को ट्रांसफर किया जाता है स्टिग्मा पर, और क्रॉस में क्या होता है जब दो डिफरेंट प्लांट्स में हम करते हैं। अब हम आते हैं रिप्रोडक्शन इन ह्यूमन, आगे बढ़ते हैं।
तो बच्चों सबसे पहले मुझे आ, ये है कि आप इसको बहुत ध्यान से इस चैप्टर को पढ़िए, क्योंकि देखिए इसके ट्रिक क्या है इस चैप्टर के। अगर आपको एग्जाम्पल्स याद होंगे, अगर आपके दिमाग में सारी चीजें याद होंगी कि आप बहुत जल्द पेपर में क्या कर सकते हो, अपने ओन वर्ड्स में भी इसे लिख सकते हो। चलिए सबसे पहले मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम पे हम आते हैं। चलो सबसे पहले हम यहाँ बात करते हैं, this one is testis, scrotum. Testis जो है एक पाउच में इनक्लोज रहता है जिसे हम स्क्रोटम कहते हैं। ये रहा vas deferens, seminal vesicle, bladder, prostate gland, penis, urethra. अब हम एक एक को डील करते हैं बच्चों। आपने पूछा है मोनोकोट और डाइकोट में डिफरेंस। मैं आपको ना इसको खत्म करने के बाद बेटा आपको मैं आपका आंसर जरूर दूंगी कि what is the difference between monocot, monocot and dicot. Okay, चलिए अब देखिए टेस्टिस, ये oval shaped primary reproductive organ होते हैं। This one is primary reproductive organ in male. Testis कितने पेयर होते हैं? वन पेयर होते हैं, ठीक है। अब देखो, it lies in a small sac-like muscular structure outside the abdominal cavity which is called scrotum. ये क्या होता है? अगर हम पीछे देखेंगे, देखिए टेस्टिस जो होता है वो स्क्रोटम में, स्क्रोटम में क्या होता है? टेस्टिस स्क्रोटम में लाइज रहता है, है ना। अब स्क्रोटम, लेकिन स्क्रोटम के क्या मतलब, टेस्टिस के लाइज होने का स्क्रोटम में आखिर मतलब क्या है? देखिए स्क्रोटम जो होता है वो आपके स्पर्म बनने के लिए, मतलब स्पर्मेटोजेनेसिस के लिए एक ऑप्टिमम टेम्परेचर जो है वो प्रोवाइड कराता है, वो टेम्परेचर जो कि हमारी बॉडी से टू डिग्री लेस होता है, ठीक है। नेक्स्ट हम आते हैं वास डिफरेंस। देखो ये sperm, it carries the sperm to seminal vesicle where the sperm gets nourished. देखिए ये स्पर्म को सेमिनल वेसिकल तक कैरी करते हैं जहां स्पर्म को नरिशमेंट मिलता है। It unites with a tube coming from the urinary bladder. ये यूरिनरी ब्लैडर से आने वाले ट्यूब के साथ यूनाइट भी करते हैं। Then urethra, it carries sperm to penis which open outside through a male genital pore. Urethra जो होता है ये स्पर्म को पेनिस तक लेकर आता है जो कि ओपन होते हैं आउटसाइड में मेल जेनाइटल पोर के थ्रू। समझ में आई बात आपको? यस, मैं आप लोगों का आंसर करूंगी। अगर मैं आज आप लोगों का आंसर, अगर हमें टाइम नहीं भी मिल पाया स्टूडेंट, क्योंकि आपको पता है कि आपकी क्लास का, जैसे आप स्कूल में भी जाते हो, है ना, तो स्कूल में भी आप जाते हो तो आपका एक टाइम निश्चित होता है ना, ठीक है, एक सर्टेन होता है, इतनी से इतनी देर की एक क्लास है, है ना। अब देखो अगर हम नहीं भी कर पाए, मिलते हैं हम डाउट सेशन में, ओके। आप अपने सारे क्वेरीज जो है कलेक्ट करके रखिए, उसको कॉपी में लिख डालिए और डाउट सेशन में मिलेंगे हम और आप। आगे देख लें, Penis, it form the external male genital organ. ये एक्सटर्नल मेल जेनाइटल ऑर्गन होता है, ये सेकेंडरी सेक्सुअल ऑर्गन है और ये स्पर्म को क्या करता है, ट्रांसफर करता है। इसी के थ्रू स्पर्म ट्रांसफर होता है फीमेल के बॉडी में और साथ ही ये यूरिन को रिमूव करते हैं बॉडी से। बच्चों स्पर्म क्या है? ये may it is male gamete, mainly consist of genetic material and a long tail which helps them to move towards the female gamete. Sperm जो होता है वो क्या है, मेल गैमेट है, इसमें जेनेटिक मटेरियल होंगे, आपको भी पता है, और इसमें लॉन्ग टेल होता है, टेल की वजह से ये मूवमेंट करता है। ओके, चलिए अब एक बार हम जरा पाथवे देख लें। टेस्टिस, उसके बाद वास डिफरेंस, स्पर्म कैसे कैसे जाएगा, then seminal vesicle, prostate gland, urethra, then out of the body. अब हम आ जाते हैं फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। चलिए ह्यूमन फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। ओ, एक बात मैं आपको बताना भूल गई, जो आपका ये बोर्ड एग्जाम होता है, है ना, ये जो आपका बोर्ड एग्जाम है, इसमें एक बात आप बहुत अच्छे से दिमाग में बैठा लीजिए कि जितने भी एनसीईआरटी के डायग्राम हैं, सपोज मान लीजिए अगर हम रिप्रोडक्शन चैप्टर पढ़ रहे हैं, बहुत बच्चों की क्वेरीज आई थी, उन्होंने मुझसे ये क्वेश्चन पूछा था, मैंने आप लोगों को उस समय भी बताया था कि डायग्राम बहुत ही ज़्यादा जरूरी होता है, इसे आप प्रैक्टिस करते रहिए। बोर्ड में अगर मान लीजिए आपके पास कम टाइम है तो आप क्या कर सकते हो, तुरंत उसको डायग्राम बनाइए और इसके बाद उसको लेवलिंग बहुत अच्छे से कीजिए और उसके बारे में थोड़ा बहुत लिख डालिए। आगे बढ़ते हैं, ovary, uterus, cervix and vagina. This one is fallopian tube. अब देखिए इसके बारे में पढ़ते हैं डिटेल। ओवरीज क्या होता है? ओवरी भी वन पेयर होगा। A pair of small oval organs are located inside the abdominal cavity near the kidney. Ovaries जो होते हैं वो प्राइमरी रिप्रोडक्टिव ऑर्गन या प्राइमरी सेक्स ऑर्गन होते हैं फीमेल के। इनका काम क्या होता है स्टूडेंट, देखते हैं। Production of ovum and secretion of female sex hormone, sorry, इसमें क्या होता है, ये एग को प्रोड्यूस करते हैं और साथ ही साथ ये फीमेल सेक्स हार्मोन को भी क्या करते हैं, सिक्रीट करते हैं, estrogen and progesterone. This one is ovary, ठीक है। ओवरी क्या करता है, ओवम, ओवम जो है ओवम को ये प्रोड्यूस करता है, एग को। फैलोपियन ट्यूब देखिए, a pair of long tube that carries egg from the ovaries to the uterus are called fallopian tube. ये वन पे, ये क्या होते हैं, लॉन्ग ट्यूब है जो एग को कैरी करते हैं कहाँ से, देखिए बच्चों ये एग को कैरी करेंगे कहाँ से, ओवरी से कैरी करते हुए लेकर आएँगे। ये फनल शेप्ड के होते हैं। These tubes from both the side open into elastic bag like structure called uterus. और ये कहाँ खुलते हैं, यूट्रस में।
अब हम यूट्रस पे आते हैं। ये it is a muscular sac like structure meant for the development of the embryo. ये मस्कुलर सैक लाइक स्ट्रक्चर होता है बच्चों, जिसमें क्या होता है, एम्ब्रियो का डेवलपमेंट होता है। वहां क्या होते हैं, मतलब नरिशमेंट होता है, क्योंकि आपको भी पता है जो नाइन मंथ जो गेस्टेशन पीरियड होता है ह्यूमन का, वो बच्चे कहाँ, मतलब कहते हैं ना कि वो कहाँ रहते हैं, यूट्रस में। It upper portion is broader while the lower portion is narrower, जिसे सर्विक्स कहते हैं। इसका अपर पोर्शन तो काफी क्या होता है, ब्रॉडर होता है, और लोअर पोर्शन जो होते हैं वो नैरो होते हैं, जिसे सर्विक्स कहते हैं। देखिए अब इसे ध्यान से देखिए, uterus open into the vagina through the cervix. It is a tubular structure and it is called birth canal. ये क्या होता है, वेजाइना को हम बर्थ कैनाल भी कहते हैं। अब देखिए इसका फंक्शन क्या है, इसका काम क्या है। It receives sperm from the male during sexual intercourse and also serve as a passage through which fully developed fetus is delivered. ये स्पर्म को रिसीव करते हैं मेल से during sexual intercourse. Sexual intercourse के टाइम में ये क्या करते हैं, स्पर्म को रिसीव करते हैं, और साथ ही ये पैसेज है जिससे जो फिटस जो है वो उस, वो डिलीवर होता है, मतलब बाहर आता है, जिसे हम पार्चुरेशन कहते हैं।